Good morning student. Now today my topic is addition of integer. मैंने आपको इंटीजर के बारे में पहले बताया था कि इंटीजर्स जो हैं वो क्या होते हैं, all the negative number and positive number including with zero are called integer. अब हमें इंटीजर को कैसे ऐड करना है उसकी पहले प्रॉपर्टीज़ बता रही हूँ। इंटीजर को कैसे ऐड करना है उसकी कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ है। नंबर वन है closure property of addition. Closure property of addition का मतलब है जैसे मैंने पहले फाइव प्लस फोर लिया तो इसको ऐड करके नाइन आया, ऐसे ही ये दोनों क्योंकि प्लस थे, ऐसे ही अभी मैंने एक प्लस का लिया है और एक माइनस का और दोनों को ऐड करना है तो एक प्लस और एक माइनस, ये जब हम ऐड करेंगे तो ये दोनों क्योंकि एक के साथ माइनस है और एक ये प्लस फोर है तो एट में से फोर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ये आएगा फोर, लेकिन साइन बड़े का लगेगा, बड़े के साथ नेगेटिव का साइन है तो यहाँ कौन सा साइन पुट होगा, माइनस। तो अगर हम सम ऑफ टू इंटीजर जो है अगर हम उसको ऐड करते हैं तो वो भी क्या होते हैं, एक इंटीजर ही होते हैं। ये चाहे मैंने प्लस वालों को ऐड किया तो भी ये प्लस नाइन ये भी एक इंटीजर है, और ये ऐड किया तो ये माइनस फोर आ रहा है ऐड करने के बाद, तो ये भी एक इंटीजर है माइनस फोर। सेकंड है commutative law of addition. Commutative law of addition का मतलब है जैसे मैंने दो इंटीजर ले लिए ए और बी, कोई भी दो इंटीजर ले लिए, चाहे मैं उसको ऐसे ऐड करूं ए प्लस बी, चाहे मैं इसे ऐसे ऐड करूं B plus A, both are क्या होंगे ये सेम। जैसे दो इंटीजर लिए मैंने माइनस फोर और एक लिया मैंने नाइन, और ऐसे ही इसमें ये ए माइनस फोर है और बी नाइन है, तो इन दोनों को ऐड करूंगी तो एक प्लस है और एक माइनस है, तो ये ऐड करते समय दोनों सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, साइन बड़े वाले का, बड़े वाले के साथ प्लस का साइन है ग्रेटर के साथ तो यहाँ प्लस लगेगा। और again B plus A, B क्योंकि नाइन है और ए हमारा माइनस फोर है, ये भी दोनों क्योंकि एक प्लस है एक माइनस है तो प्लस करते समय दोनों क्या हो जाएंगे सब्ट्रैक्ट, और साइन कौन सा लगेगा ग्रेटर का। It means ये क्या हो गया माइनस फोर प्लस नाइन चाहे करें या नाइन प्लस माइनस फोर करें, बोथ are same. इसे कहते हैं commutative law of addition. Third है एसोसिएटिव लॉ ऑफ एडिशन। इसमें हमने थ्री इंटीजर लिए ए बी और सी। इन थ्री इंटीजर को हम एसोसिएटिव लॉ ऑफ एडिशन में कैसे लेंगे, अगर पहले दो को ऐड किया थर्ड को बाद में तो भी, या फिर फर्स्ट को आ, सेपरेट किया और सेकंड टू को कंबाइन करके उनको ऐड किया तो भी इन तीनों का सम जो है वो क्या आएगा सेम। तो मैंने तीन इंटीजर्स लिए, एक माइनस सिक्स, एक माइनस एट और एक प्लस फाइव। तो पहले ए माइनस सिक्स है, बी हमारा माइनस एट है और सी हमारा प्लस फाइव है। तो माइनस सिक्स, दो इंटीजर जब माइनस के होते हैं तो ऐड करते समय दोनों ऐड हो जाएंगे और साइन कौन सा पुट होगा, माइनस का। इसमें माइनस फोर्टीन और ये प्लस फाइव, माइनस फोर्टीन में से फाइव सब्ट्रैक्ट हो जाएगा क्योंकि एक प्लस है एक माइनस फोर्टीन में से फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे नाइन, साइन कौन सा लगेगा, बड़े का। अभी ये मैंने a plus B plus C किया। अब ए हमारा था माइनस सिक्स, बी हमारा था माइनस एट और सी हमारा था प्लस फाइव। तो माइनस एट और फाइव ये कंबाइंड ऐड होंगे, माइनस एट में से फाइव ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा माइनस थ्री और ये है हमारा माइनस सिक्स। अब दो इंटीजर जब माइनस के होते हैं तो ऐड करते समय दोनों क्या हो जाते हैं, ऐड हो जाते हैं और साइन कौन सा लगता है, माइनस का। इसे बोलते हैं associative law of addition. Now fourth है हमारा existence law of additive identity. इसका मतलब है किसी भी इंटीजर में इंटीजर में जीरो प्लस करें या जीरो में कोई इंटीजर प्लस करें तो वही इंटीजर सेम ए माना था तो ये ए ही आएगा। तो जीरो को हम क्या बोलेंगे, एडिटिव आइडेंटिटी ऑफ इंटीजर। जैसे मैंने नाइन में जीरो प्लस किया या जीरो में नाइन प्लस किया तो दोनों नाइन में जीरो प्लस करने से भी नाइन और जीरो में नाइन प्लस करेंगे तब भी क्या आएगा, नाइन। आगे फिफ्थ है हमारा existence of additive inverse. Additive inverse मतलब जैसे ये प्लस ए है और यहाँ मैंने लिखा माइनस ए, ए का एडिटिव इनवर्स माइनस ए होता है और माइनस ए का एडिटिव इनवर्स क्या होता है, प्लस ए। तो इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे प्लस ए और माइनस ए तो ये हमारा क्या आएगा, जीरो। ये बोलते हैं एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स। आज with the help of some questions मैं तुम्हें ये क्लियर कर रही हूँ। जैसे ये फिफ्टीन प्लस माइनस एट है तो फिफ्टीन प्लस का है और एट माइनस का है तो दोनों को ऐड करेंगे हम, फिफ्टीन में से एट चला जाएगा, हमारा क्या आएगा सेवन, और साइन बड़े वाले का लगेगा, पॉजिटिव साइन है तो पॉजिटिव लगेगा। ये हमारा माइनस सिक्सटीन और ये है हमारा प्लस नाइन, ये भी एक माइनस है और एक ये पॉजिटिव है तो दोनों क्या हो जाएंगे, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। सिक्सटीन में से नाइन सब्ट्रैक्ट करेंगे ये भी सेवन, लेकिन साइन यहाँ ग्रेटर के साथ हमारा माइनस है तो यहाँ क्या पुट होगा, माइनस। अब हमें इसका सम फाइंड करना है वन फिफ्टी थ्री और माइनस थ्री हंड्रेड टू का। सबसे पहले हमें ऐसे लिखना पड़ेगा one fifty three plus minus three hundred two. एक तो जब दो साइन आ जाते हैं इस तरह से प्लस करना है मेरे को तो मैं इसे ब्रैकेट में पुट करूँगी। तो थ्री एक माइनस है और एक ये प्लस है, ऐड करना है हमें। तो थ्री हंड्रेड टू में से वन हंड्रेड फिफ्टी थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे हम। पहले हम सिंपली इसको सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। तो टू में से थ्री तो सब्ट्रैक्ट नहीं होता, यहाँ से वन कैरी करके पहले इसे दिया तो यहाँ हमारा टू रह गया, और टेन में से वन कैरी करके हमने यहाँ दिया, यह आ गया ट्वेल्व, यहाँ नाइन रह गया, ट्वेल्व में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे नाइन, नाइन में से फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे फोर और टू में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे वन। ये हमारा आ गया वन फोर्टी नाइन। लेकिन साइन कौन सा पुट होगा, बड़े के साथ माइनस का साइन है तो सब्ट्रैक्ट करते समय साइन कौन सा पुट होगा, माइनस का। ये हमारा इसका दोनों का क्या आ गया, सम आ गया। अब एडिटिव इनवर्स क्या होता है, मैंने अभी आपको ऊपर बताया था कि माइनस का एडिटिव इनवर्स क्या होता है, प्लस, और यहाँ प्लस था साइन तो प्लस का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, माइनस। ये आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गए होंगे। अभी मैं आपको एक वर्कशीट दे रही हूँ, ये है हमारी वर्कशीट जो आपको सॉल्व करनी है। नोट डाउन कर लो सब बच्चे। Thank you, have a nice day.